नमस्कार, गुड मॉर्निंग। तो आज हमारा जो वीडियो लेक्चर है वो फ्रूट्स के बारे में बताएंगे। Morphology ऑफ Flowering plants का हिस्सा है। तो फ्रूट है वो पहले तो कहाँ से डेवलप होता है ये समझ लीजिए। जब फ्लावर्स होते हैं और फ्लावर्स में हमने आगे देख लिया कि ओवेरी होती है, इसके अंदर ओव्यूल होता है। तो ओवेरी है उसमें से जो डेवलप होता है वो होता है फ्रूट, उसको हम फ्रूट कहते हैं। और जो ओव्यूल होता है उसमें से जो डेवलप होता है इसे हम सीड कहते हैं। कोई कोई बार फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है, मतलब, अ, पोलन ग्रेन्स है वो, अ, नहीं पहुंच पाते हैं, या तो फ्रूट ही ऐसे होते हैं जो पार्थेनो, अ, पार्थेनोकार्पिक होते हैं, मतलब फर्टि-, विदाउट फर्टिलाइजेशन डेवलप होते हैं, तो उसको हम पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं। पार्थेनोकार्पिक, यहाँ फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ होता है, बस इतना सा समझ लीजिए। अभी फ्रूट में इसकी जो फ्रूट वॉल है उसमें तीन हिस्से रहते हैं। एक तो पेरिकार्प दिखाई पड़ता है, मेसोकार्प और एंडोकार्प। एंडोकार्प तो फ्रूट में हम कभी पेरिकार्प खाते हैं, कभी मेसोकार्प खाते हैं, कभी एंडोकार्प खाते हैं, कोई भी कभी तीनों चीज़ खाते हैं, कभी हो सकता है तीनों चीज़ नहीं खा के और दूसरा चीज़ खाते हैं, मतलब फ्रूट खाते ही नहीं है दूसरा चीज़, जैसे कि एप्पल में, तो apple is a called false fruit, false fruit है। तो एप्पल में हम जो खाना खाते हैं वो बाकी का जो फेंक देते हैं और खाते हैं वो थैलेमस खाते हैं। जो फ्लावर का हिस्सा है, फूल का हिस्सा, अ, फ्रूट का हिस्सा नहीं है, क्योंकि हम फ्रूट का बाय डेफिनेशन जो ओवेरी वाला पोर्शन है उसी को फ्रूट बोलते हैं। तो जो ओवेरी, जो एप्पल का बीच वाला पोर्शन है जिसमें सीड रहती है और ऐसा ऐसा राउंड चीज़ रहता है, एप्पल में ऐसा रहता है, और बीच वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये वाला, ये वाला फ्रूट होता है और यहाँ पे अंदर सीड्स रहती है। तो ये वाला फ्रूट है, ये सीड है और ये थैलेमस है। जो हम खाते हैं वो थैलेमस है। तो अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग चीज़ हम खाते हैं। जैसे कोकोनट में हम देखें तो कोकोनट में पूरा फ्रूट में बाहर एक, अ, स्मूथ लेयर रहता है, फिर अंदर फाइब्रस लेयर रहता है, फिर एक हार्ड लेयर रहता है। तो ये ही पेरी, पेरिकार्प, मेसोकार्प और एंडोकार्प है। तो ये तीनों हम नहीं कंज्यूम करते हैं, हम कंज्यूम करते हैं सीड को, जो एंडोस्पर्म है वो सीड का हिस्सा है। तो फ्रूट को बेसिकली समझ लीजिए कि फ्रूट ओवेरी को ही, राइपन्ड ओवेरी को ही हम फ्रूट बोलते हैं, बाकी चीज़ को हम फ्रूट नहीं बोलते हैं। ठीक है।
अभी फ्रूट का क्लासिफिकेशन इसका, अगर एक फ्लावर सिंगल फ्लावर से भी डेवलप हो सकता है, फिर सिंगल फ्लावर बट पॉलीकार्पेलरी, मतलब बहुत सारे कार्पेल है, कार्पेलरी से भी डेवलप हो सकता है। और ये यहाँ पे सिंगल बट ये कार्पेल यहाँ पे सिंग, ये एपोकार्पस, मतलब पॉसिबिलिटी ये है कि यहाँ पे कार्पल फ्यूज्ड नहीं है, यहाँ पे कार्पल फ्यूज्ड है। तो सिंगल फ्लावर या इसमें मोनोकार्पल भी हो सकता है, बाइकार्पल भी हो, पॉलीकार्पल भी होता है, लेकिन सिंगल फ्लावर है और इसकी कार्पल नेसेसरीली सिंकार्पस है, मतलब फ्यूज्ड है। ये एग्रीगेट, ये सिंपल फ्रूट है, इसको हम सिंपल फ्रूट बोलेंगे, इसको हम एग्रीगेट फ्रूट बोलेंगे। और दूसरा है कॉम्पोजिट। कॉम्पोजिट में पूरा, जैसे आप अंजीर खा रहे हो ना, अंजीर इट इज़ एन हाइपोथेडियम, वो ग्रुप ऑफ फ्लावर्स है। और दूसरा इसमें एग्जाम्पल हम दे सकते हैं जैक फ्रूट का दे सकते हैं। जैक फ्रूट भी it is a group of fruit और पूरा इन्फ्लोरोसेंस है वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है। जबकि एग्रीगेट फ्रूट में ईच कार्पेलरी एक फ्रूटलेट्स में डेवलप होती है, फ्रूटलेट्स में डेवलप होती है। जैसे हम खाते हैं कस्टर्ड एप्पल ले लो, कस्टर्ड एप्पल में एक वाइट पोर्शन आता है, फिर बीच में एक ब्लैक पोर्शन सीड आता है, ऐसी बहुत सी ब्लैक पोर्शन और वाइट पोर्शन रहता है। तो ईच जो वाइट पोर्शन है उसको हम फ्रूटलेट कहते हैं, और ये पूरा जो ग्रीन कवर आता है इसको पूरा फ्रूट, और ये फ्रूट बनता है एग्रीगेट, एग्रीगेट फ्रूट। ऐसा ही एक होता है स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी में ही इसी तरह से अरेंजमेंट होती है। जैक फ्रूट है, पाइनएप्पल है, those are all example of composite fruit, जिसमें पूरा इन्फ्लोरेसेंस फ्रूट में कन्वर्ट हो गया है। तो ये बेसिकली तीन कैटेगरी में हमने डिवाइड किया है, सिंपल, एग्रीगेट एंड कंपोजिट। और सिंपल में अभी और थोड़ा डेप्थ में जाएँगे और एक पोर्शन इसमें ख़त्म करेंगे। तो सिंपल में दो पॉसिबिलिटी है, सिंपल ड्राई और सिंपल फ्लैशी।
तो अगर सिंपल फ्रूट में जाए तो इसमें दो पॉसिबिलिटी रहती है, सिंपल और ये ड्राई है और सिंपल फ्लैशी है। तो एज अ नेम सजेस्ट कि ड्राई है मतलब कोई भी चीज़ इसमें फ्लैशी या जूसी या पल्पी नहीं है तो इसको हम सिंपल ड्राई बोलेंगे। अगर इसमें कोई भी चीज़ फ्लैशी, जूसी, पल्पी है तो उसको हम सिंपल फ्लैशी बोलेंगे। तो सिंपल ड्राई को और डिवाइड करते हैं उसका रप्चरिंग माने के टूटने के आधार पे। तो अगर अपने आप नहीं टूटता है तो हम उसको इनडेहिसेंट बोलते हैं। अगर अपने आप टूट जाता है तो उसको हम डेहिसेंट बोलते हैं। अगर दोनों के बीच में मतलब सम पोर्शन टूट जाता है, सम नहीं टूटता है और सीड डिस्पर्स नहीं होती है, तो इस तरह को हम साइजोकार्पिक बोलते हैं, साइजोकार्पिक बोलते हैं। अभी थोड़ा indehiscent में आज थोड़ा डेप्थ में और ज़्यादा देख लेंगे कि indehiscent में पॉसिबिलिटी क्या है। एक तो इसका सीड कोट प्लस पेरिकार्प अगर फ्यूज हो गया तो इसको हम बोलते हैं कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस। और इसका दूसरा, इसको हम ग्रेन्स भी बोलते हैं, यानी कि वीट है, मेज़ है, वो सारे ग्रेन्स होते हैं। इसको ये, ये कैटेगरी में आते हैं जहाँ पे सीड कोट और पेरिकार्प फ्रूट का जो वीट मेज़ एक्चुअली फ्रूट ही है, तो ये एक सिंगल फ्लावर से डेवलप होता है। मोनोकार्पेलरी नॉर्मली होते हैं और ovary normally superior, superior ovary ही रहती है, इसमें इंफीरियर ओवेरी नहीं रहती है। तो ये हो गई कैरियोप्सिस की बात। कैरियोप्सिस के अलावा अगर सीड कोट और पेरिकार्प फ्यूज्ड नहीं है तो इसको एक्ने ऐसा भी बोलते हैं, एक्ने। इसमें सीड कोट और पेरिकार्प फ्यूज्ड नहीं है तो ये वाले जो है इसका कैटेगरी में कभी-कभी इसको एक्ने और indehiscent ऐसा भी बोला जाता है, मतलब कंबाइंड एक्ने इसमें आता है तो एक्ने एंड indehiscent कंबाइंड करके भी कभी-कभी बोलते हैं। और एक्नेस का, एक्ने का एग्जाम्पल है, इसमें सीड कोट और पेरिकार्प फ्यूज नहीं रहते, बाकी ये भी सिंगल है, मोनोकार्पिक, इसमें बाइकार्पेलरी हो सकता है, लेकिन ओवेरी दोनों की सुपीरियर ही रहेगी। ये मोनोकार्पिक, ये भी सिंगल फ्लावर, ये भी मोनोकार्पिक और ये भी ओवेरी सुपीरियर। लेकिन डिफरेंस ये है कि सीड कोट और पेरिकार्प फ्यूज्ड नहीं है इसमें, ठीक है, इतना ही डिफरेंस है। मिराबेलस जल्पा, जिसको हम फोरोब्लो, मिराबेलस जल्पा, बहुत से एग्जाम्पल है, four o'clock, four o'clock plant बोलते हैं, ये इसका क्लासिकल एग्जाम्पल है। अभी और तीसरी कैटेगरी आती है। दो कैटेगरी हमने ड्राई इनडेहिसेंट में देख ली, एक नंबर कैटेगरी कैरियोप्सिस, दो नंबर की, अ, कैटेगरी एक्ने, तीन नंबर की कैटेगरी अभी आती है दैट इज सिप्सेला। इसमें ओवेरी इंफीरियर रहती है, ये बाइकार्पेलरी टू पॉलीकार्पेलरी हो सकते हैं। और इसका स्पेशल, स्पेशलाइज्ड फीचर ये है कि पैपस या तो कोई अलग फ्लावर का अलग हिस्सा इसके साथ, फ्रूट के साथ लगा रहता है। जैसे पेपस लगा रहता है सनफ्लावर में, सॉन्कस में, सनफ्लावर में, सॉन्कस में। जरूरी नहीं है पेपस ही इस कैलिक्स का जो पोर्शन, इसमें, अ, सेपल्स का जो पोर्शन, अ, मॉडिफाई होके पेपस बनता है, P A P U S, pappus, ठीक है। तो सनफ्लावर सॉन्कस में ये, अ, थैलेमस भी हो सकता है, तो इसको हम बोलते हैं सिप्सेला। और यहाँ पे ओवेरी इंफीरियर होगी, इंफीरियर होगी, ठीक है। अभी सिप्सेला के बाद आते हैं हम नट्स में। तो पहले नट्स किसको बोलते हैं? नट्स उसको बोलते हैं जिसका पेरिकार्प हार्ड होता है। अगर पेरिकार्प हार्ड होता है, पेरिकार्प हार्ड होता है तो उसको हम नट्स बोलते हैं। तो नट्स में हम कौन से एग्जाम्पल लेंगे? एक तो कैश्यू नट होगा, फिर होगा ट्रापा। ट्रापा यानी कि सिंगाड़ा, सिंगाड़ा सबने खाया हुआ है ना, ट्रापा जो ब्लैक कलर का आता है वो वाला। ये सारे नट्स की कैटेगरी में आते हैं। और ये ड्राई फ्रूट माने हम जो हम नॉर्मली बोलते हैं, जो काजू है, बादाम है, किशमिश है, वो वाले ड्राई फ्रूट नहीं है। ये वाले ड्राई फ्रूट में कोई फ्लैशी पोर्शन नहीं है, इसीलिए हम इसको ड्राई फ्रूट बोलते हैं। लास्ट में जो indehiscent में आता है वो वाला है सामारा। लास्ट वाला पोर्शन आता है सामारा। सामारे की स्पेशलिटी क्या है, इसके जो टेस्टा और टेग्यूमेन मतलब जो सीड कोट है वो सीड में एक डिविन पोर्शन उसका सीड कोट से बन जाता है। ये इसको बोलते हैं समारा का फ्रूट बोलते हैं। और ये हमको मिलता है ई एल एम, एल्म ऐसा करके एक प्लांट है। दूसरा भी है हिप्टेज, लेकिन आपको याद रखना है तो रख लीजिए, ठीक है। तो हमने आज क्या किया, बेसिकली फ्रूट कहाँ से डेवलप होता है, तो फ्रूट डेवलप होता है ओवेरी से, सीड डेवलप होता है ओव्यूल से। हम कौन सा चीज़ खा खा सकते हैं, कोई भी चीज़ खा सकते हैं, मेसोकार्प खा सकते हैं, एंडोकार्प खा सकते हैं, एपिकार्प खा सकते हैं, लेकिन नेसेसरीली नहीं है हर टाइम हम यही चीज़ खाएं, क्योंकि कोकोनट में हमने देखा है कि तीनों जो बाहर का हिस्सा है वो तो हम खान खाते नहीं है, बाहर का जो एकदम स्मूथ हिस्सा होता है पेरिकार्प वो भी नहीं खाते हैं, इसके अंदर जो फाइब्रस हिस्सा होता है वो भी नहीं खाते, इसके ऊपर जो हार्ड हिस्सा है वो भी नहीं खाते। तो फ्रूट का कोई भी हिस्सा नहीं खाते, हम सीड का हिस्सा खाते हैं। फिर एप्पल में हम थैलेमस खाते हैं, तो ये फॉल्स फ्रूट है। फिर फ्रूट तीन कैटेगरी में हमने डिवाइड किया, सिंपल, एग्रीगेट और कंपोजिट। सिंपल क्या है, जो एक ही फ्लावर से डेवलप होता है और कार्पेल नेसेसरीली फ्यूज्ड है इसके। दूसरा एग्रीगेट है, उसमें फ्लावर्स सिंगल हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, लेकिन कार्पेल इसकी पॉलीकार्पेलरी है और कार्पेल फ्यूज्ड नहीं है, मतलब ये एपोकार्पस है। तीसरा हमने देखा कंपोजिट। तो कंपोजिट क्या है, कंपोजिट में पूरा इन्फ्लोरोसेंस डेवलप हो गया है पूरा फ्रूट में, जैसे कि जैक फ्रूट है, पाइनएप्पल है, इस तरह से। और एग्रीगेट का एग्जांपल में तो स्ट्रॉबेरी है, फिर जो वो जो हम कस्टर्ड एप्पल खाते हैं वो वाला है। तीसरा ड्राई, सिंपल में दो हिस्से हैं, फ्लैशी और ड्राई। तो ड्राई में हमने तीन हिस्से बनाए, एक है जो साइजो मतलब जो डेहिसेंट है जो अपने आप खुल जाते हैं, दूसरा indehiscent जो अपने आप नहीं खुलते, और एक अपने आप आधा खुलते हैं आधा नहीं खुलते हैं। तो हमने indehiscent के पांच कैटेगरी लिए, एक लिया कैरियोप्सिस, दूसरा लिया एक्ने, तीसरा लिया समारा, फिर लिया हमने तीसरा लिया समारा कैरियोप्सिस, फिर सिप्सेला और पांचवा लिया नट्स। तो ये पांच एग्जाम, पांच है ड्राई indehiscent के पोर्शन। अभी नेक्स्ट पोर्शन में हम ड्राई में आगे और दो हिस्से बाकी रह गए हैं, वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। Thank you so much.